ब्रिमेटो की अभी हाल ही में खोज हुई है इसके अविशकार का श्रे भारती कृशी अनुसंधान परिशत को जाता है यानि ICAR Indian Council of Agriculture Research इसका असल श्रे Indian Institute of Vegetable Research वारनसी को जाता है जो की ICAR की अंतरगत ही आते आता है अब जान लेते हैं ब्रिमेटो है क्या ब्रिमेटो ग्राफ्टिंग विधी के द्वारा तैयार किया गया बैंगन और टमाटर का मिश्रण है जो की अब से एक ही पौधे पर भी उगाया जा सकता है पहले हमें बैंगन और टमाटर उगाने के लिए अलेलग पौधे लगाने होते थे पर ICR के द्वारा ग्राफ्टिंग टेक्निक को यूज़ करते हुए ऐसा अविश्कार किया गया है जिसमें एक ही पौधे पर बैंगन और टमाटर को उगाया जा सकेगा खाला कि ऐसा पहली बार नहीं हुआ है इसके पहले पौमैटो का भी अविश्कार हुआ था वो भी सेम ग्राफ्टिंग विधी के तहए थी उसका अविश्कार किया गया था जिसमें आलू और टमाटर को एक ही पौधे पर उगाया जा सकता है ब्रिमैटो भी सेम है इसका जो नामकरण हुआ है ब्री जो लिया गया है ब्रिंजल यानि की बैंकन से लिया गया और मैटो टमाटो से लिया गया इस तरहीके से इसका नाम ब्रिमैटो पड़ा है ग्राफ्टिंग टेक्निक के बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं, क्या होती है ग्राफ्टिंग टेक्निक, इस विधी के तहत एक पौधे पर दूसरे पौधे की कटिंग लगाई जाती है, और किसी एक पेड या पौधे पर ही दूसरे पौधे को लगाया जाता है, किसी प अनुसंदान के द्वारा और यदि आप क्रिशी संबस्दित और भी अधिक जानकारी जानना चाहते हैं, जैसे ट्री फार्मिंग, वेजिटेबल फार्मिंग और प्रॉफिट मेकिंग फार्मिंग, हर्ब या वीड फार्मिंग, यानी कि घास की भी खेती होती है, तो इस तरह कि अलग-अलग farming models के बारे में जानने के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी आधिकारिक website signuptrendingnature.com यहाँ पर आपको free में PDF उबलब्द हो जाते हैं और e-books भी available हो जाती हैं अभी फिलहाल आप mahogany tree e-book ले सकते हैं उमीद करते हैं ब्रिमैटो से संबंदित जानकारी आपको समझ आई होगी और अगर आप ब्रिमैटो की जानकारी और अधिक detail में जानना चाहते हैं ब्रिमैटो का अविशकार किस तरीके से किया गया और क्या-क्या सावधानिया अनुसंधान केंद्र ने परती तो आप हमारी आधिकारी वेबसाइट पर जाकर इसके बारे में विस्तार में पढ़ सकते हैं इमिद करते हैं ब्रिमैटो से समद्धिया जानकारी आपको समझ में आई होगी वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया